ब्लड कैंसर से पीड़ित आठ साल के आयुष्मान के पिता प्रमोद शर्मा ने लोगों से मदद की गुहार लगाई है। आयुष्मान का इलाज दो हज़ार बीस से पी जी आई चंडीगढ़ में चल रहा है। अब तक लगभग सतारह से अठारह लाख रुपए का खर्चा बच्चे के इलाज पर हो चुका है। डॉक्टर के अनुसार इलाज की आगे की प्रक्रिया, जिसमें टर्की से इंपोर्ट किए जाने वाले इंजेक्शन और बोन मैरो ट्रांसप्लांट शामिल है, इसमें पचास लाख रुपए तक का खर्चा आएगा। परिजन बच्चे के इलाज का खर्चा उठाने में असमर्थ है। फिट हिमाचल की तरफ से भी उनकी मदद की जा रही है और पिता ने लोगों से भी ज़्यादा से ज़्यादा मदद करने का अनुरोध किया है।
जिला कुल्लू से। मेरे बेटे का इलाज जो है चंडीगढ़ पी जी आई में सब दो हज़ार बीस से हो रहा है। आज भी दो हज़ार बीस से लेके आज तक जो एस्टिमेटेड खर्चा मैं कर चुका हूँ वो लगभग सतारह से अठारह लाख रुपए कर चुका हूँ। अब जो मेरी अपनी हालत है वो अब इतना खर्च उठाने से की हालत में नहीं है। जो एस्टिमेटेड खर्चा डॉक्टर साहब ने बताया हुआ है इसका बी एम टी के लिए वो लगभग पचास लाख रुपए बताया हुआ है, जिसमें अभी भी मैं फर्स्ट चार्ट जो इंडेक्स का फर्स्ट चार्ट है कीमोथेरेपी वो कंप्लीट करवा चुका हूँ और उसमें भी तीन चार लाख रुपए मेरा खर्च हो चुका है। अब इस कंडीशन ऐसी हो गई है कि अब मैं इलाज कराने में बहुत असमर्थ हूँ। तो अभी तक जो है फिट हिमाचल की तरफ से जो कंट्रीब्यूशन हुआ है वो लगभग सात लाख रुपए फिट हिमाचल की तरफ से कंट्रीब्यूशन हो चुका है और फिट फिट हिमाचल की पूरी टीम मेरा पूरा सहयोग दे रही है। मैं एजुकेशन से रिलेटेड हूँ और मैं अनुरोध करता हूँ सभी प्राइवेट इंस्टीट्यूट से कि ज़्यादा से ज़्यादा मुझे सपोर्ट करें और आम पब्लिक से भी मैं यही अनुरोध करता हूँ कि जितना हो सके मुझे मेरी इस मुसीबत की घड़ी से मुझे बाहर निकालें और जितना हो सके के लिए कहा है, फाइल भेजी हुई है जो टर्की से आएंगे। तो अभी तक इतना फंड इकट्ठा नहीं हुआ है कि मैं इंजेक्शन ला सकूँ। उसके बाद ट्वेंटी एट डेज़ का जो ये चार्ट है ब्लिनसाइटो का कंप्लीट होने के बाद सात दिन का रेस्ट देंगे, उसके बाद हम बी एम टी करेंगे।